Hey hello guys, welcome back to my channel. यार बहुत शिद्दत कर रहा हूँ कि इस पेपर और पेन से ही आपको बेहतर तरीके से सिंपल शब्दों में सब कुछ समझा सकूँ। आप देखो इस वाले उसमें मैंने एफर्ट भी डाला है, साथ में शॉर्ट ट्रिक भी लाया हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ। लेकिन अगर कोई मुझसे कहेगा ऐसी शॉर्ट ट्रिक हर हर वीडियो में लेके आओ, भाई नहीं हो पाएगा। शॉर्ट ट्रिक ही इतनी हो जाएंगी तुम उन्हीं को नहीं याद कर पाओगे, अंदर क्या लिखना है वो तो दूर की बात है। तो जितने में हो सकता है उतने में आपको मिलेगा, जितने में नहीं हो सकता है अपना मैनेज कर लो। पॉइंट्स आपके सामने हैं, जो कुछ शॉर्ट ट्रिक बना सकते हो बना लो, फिर मैं उसमें कुछ नहीं कहूँगा। आज देखो पहले से अगर जैसे जस्ट एक पीछे वाले वीडियो में जाओ, आज वाले वीडियो में आओ, देखो यार मैंने खुद एफर्ट डाले हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कम शब्दों में बेहतर समझ में आए, बाकी आपके ऊपर है। तो आज का जो टॉपिक है, सेकंड यूनिट 3 चल रही है, इसका ये दूसरा टॉपिक है scope in project management. Project management में स्कोप क्या होते हैं, तो इनको दो टाइप में मैंने डिवाइड कर दिया, F F, double F, features and functions, features and functions, features and functions. Scope कभी भी कोई बोल दे फीचर्स एंड फंक्शन, अपने आप डबल एफ ही तुम्हारे अपने आप दिमाग में हिट कर देने चाहिए, आगे बनाते रहना। फीचर्स में क्या है, the information to start the project which satisfy the owner's requirement. ये वो इन्फॉर्मेशन है जो चाहिए रहेगी एक प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने के लिए, जिससे कि ओनर खुद सेटिस्फाई हो कि नहीं भाई मैं ये ये चीज़ें इंप्लीमेंट कर सकता हूँ, ये ये नहीं कर पाऊँगा, लेकिन अगर ये ये कर रहा हूँ तो उसमें मैं सेटिस्फाई हूँ कि हाँ भाई इतना मैं कर लूँगा। तो यही फीचर्स और फंक्शन किसके होने चाहिए, ये किसी भी प्रोडक्ट के हो सकते हैं, ये किसी भी प्रोजेक्ट के हो सकते हैं, ये किसी भी बिजनेस के हो सकते हैं, बात एक ही है, बात एक ही है। फंक्शंस, फंक्शंस क्या है, different type of method to which is required to start the work. Different different method, methodology use कर रहे हो अपना वर्क को स्टार्ट करने के लिए। तो अब हम बात कर रहे हैं कि स्कोप इन Project Management में हम करेंगे क्या, तो उसमें हमें क्या करना है, हमें listing out the task which should be completed, हमें वो टास्क फाइंड आउट करने हैं, अरेंज करने हैं जिनको हमें कंप्लीट करना है। सेकेंड, हमें वो जो टास्क है, जो पर्टिकुलर वर्क है, कोई प्रोडक्ट है, उसकी हमें क्वांटिटी, क्वालिटी और वैरायटी पे फोकस करना है। मतलब जैसे मैं एक स्मार्टफोन मेकर हूँ, मैं एक कार मेकर कंपनी हूँ, तो मुझे मालूम होना चाहिए कि मुझे एक साल में इतनी कारें निकालनी है, ठीक है, उन कारों में इतने रुपए मैं ये ये फीचर्स दूंगा, इतनी मजबूती रखूंगा, तो ये हो गया क्वालिटी। और वेराइटी, कितने वेरिएंट निकालूंगा, एक पेट्रोल वाला, एक डीजल वाला, एक सीएनजी वाला, और उसमें ये रेड कलर, जेट एडिशन, ये एडिशन, वो एडिशन, काजीरंगा, ये मुझे प्लान करना है, ठीक है। यही स्कोप है Project Management का कि ये मुझे प्लान करना है। थर्ड है टाइम एंड रिसोर्स। भाई कितना समय लगेगा इन सबको।
पॉसिबल करने में, क्या क्या रिसोर्स चाहिए रहेंगे इन सबको पॉसिबल करने के लिए, ये हमें सोचना है। फिर है अडाप्टेबल चेंजेस, मतलब सडनली सडनली गवर्नमेंट ने कहा कि आज से बी एस फोर गाड़ियाँ बंद हो जाएंगी, तो मेरे पास मैं तुरंत क्या करूँगा, मैं कहूँगा थैंक यू गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया, और तुरंत मैं बी एस सिक्स इंजन अपनी गाड़ियों में लगा के देने लगूंगा। मैं ये नहीं कहूँगा गवर्नमेंट का गवर्नमेंट का विरोध नहीं करूँगा, यार नहीं नहीं इन्होंने बहुत गलत किया, ऐसा नहीं करना चाहिए, हमारा तो इतना घाटा हो गया, इतने इंजन ख़राब हो गए। नहीं, अडाप्टेबल चेंजेस, जैसी सिचुएशन बदली वैसे ही हम भी बदल गए। Work involve in a project scope management, अब इसका मैं शॉर्ट फॉर्म लेके आया हूँ आप लोगों के पास, P C D C V C. I I hope ये याद हो गया होगा क्योंकि मुझे बहुत आसानी से याद हो गया था। P C D C V C, ये क्या है, ये कौन कौन से वर्क करने रहते हैं Project Management, प्रोजेक्ट के स्कोप मैनेजमेंट में। पहला है प्लानिंग स्कोप मैनेजमेंट, इसमें हमें प्लान्स बनाने रहते हैं, हमें क्या क्या इनपुट चाहिए, ये जगह जगह से हम इनपुट लेते हैं। अच्छा स्टेक होल्डर ने ये कहा, अच्छा उसने वो कहा, गवर्नमेंट को ऐसा चाहिए, ठीक है। अब जब सबके इनपुट ले लिए तो हम एक डिसीजन पे आ गए, एक कंक्लूजन पे आ गए। दूसरा कलेक्टिंग रिक्वायरमेंट, जैसे कि हमें इंटरव्यूज ये किए, हमने बहुत सारे लोगों से पूछा क्या समस्या है, क्या होना चाहिए, सर्वे किए, गूगल फॉर्म भेज दिया भैया भर दो, डिस्कशन किए, फिर उससे एक, एक आउटकम निकला। थर्ड है डिफाइनिंग स्कोप, फिर जब ये दोनों हो गया तो फिर जो भी हमारा प्लान था ना उसका डॉक्यूमेंटेशन चालू कर दिया। डॉक्यूमेंटेशन का फ़ायदा क्या होता है, वैलिड हो जाता है काम। जैसे मैं अभी कोई काम करा रहा हूँ, उसका मैंने डॉक्यूमेंटेशन फॉर्म कर दिया, घर बनवा रहा हूँ, पहले से ड्राइंग बनवा ली, इतना मटेरियल लगेगा, उनसे सब कॉन्ट्रैक्ट ले लिया, ठेकेदार को दे दिया, सबके डॉक्यूमेंट कर दिया, मतलब अब ये कंफर्म है, वो भाग नहीं सकता। तो यही है डिफाइनिंग स्कोप में आ जाता है डॉक्यूमेंटेशन, पूरा काम कैसे डिफाइन होगा, इसके डॉक्यूमेंट तैयार कर लिए। फिर management, creating the work breakdown structure, इसमें क्या होता है, हम हम वर्क को, ये बहुत मोटिवेशनल स्पीकर ही बताते हैं, बड़े बड़े काम कोई हो तो उसको छोटे छोटे कामों में तोड़ लीजिए, फिर आराम से करिए। वही काम है, बहुत सारा काम है, ये भी करना है, ये भी करना है, तो नहीं पहले ये कर लेंगे, फिर ये कर लेंगे, फिर इसके बाद ये हो जाएगा, इसको ऐसे हमें मैनेज करना है। फिफ्थ है वैलिडेटिंग स्कोप, इंस्पेक्शन करना है हमें और रिव्यू करना है। जो भी काम हो रहा है अभी, जो भी ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर में काम हो रहा है, उनको इंस्पेक्ट करना है, फिर अपने रिव्यू देना है कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा भी हो सकता था। सिक्स है कंट्रोलिंग स्कोप, कंट्रोलिंग स्कोप में कैसे प्रोजेक्ट को, ये इसमें आ जाता है फुल मैनेजमेंट, कैसे कंट्रोल करना है, कैसे हैंडल करना है लोगों को, कौन से लोग कहाँ चाहिए, ये सब पूरी कंट्रोलिंग और हैंडलिंग कंट्रोलिंग स्कोप में आ जाती है। तो यही था आज का वीडियो, मेहनत करी है थोड़ी सी, और ये छोटे छोटे वर्ड्स लिखे हैं, इनको अपना एक्सटेंड करके लिख लेना, इतना तुम्हें लिखना आता है, सिर्फ मालूम होना चाहिए P P C V C D C, ठीक है। चलता हूँ, आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है।